शिशोधिया कसेट की नई पेशकश निकाल रही थी बिटोड़े के अंदर से तब किसी विशियर ने डस लिया उसके डसने से मेरी मा की मुझतु हुई लोग तो दुखी होते पर मुझको एक खुशी बिली कि चलो ये एक बंदन था इस बंदन से भी मैं मुखतों गया मैं गया बनमे में बटकते बटकते एक दिन वो संतों का दर्शन हुआ और संतों का दर्शन हुआ तब उन संतों ने मुझे दिख्षा दी गुरु मंत्र दिया भगवान के प्रेम का पाठ पढ़ाया भगवान के जो प्रेम का पाठ पढ़ते हैं प्यारे उनको संसार का पाठ पढ़ने की आवसकता नहीं है नर्शी बाबा जब भात वरने जा रहे थे तो उनके सिश्वों ने कहा जब गावाले इतना मजा कर रहे हैं अपमान कर रहे हैं तो रिष्टेदारी में बहुत उपहाज किया जाए तो नर्शी बाबा ने बहुत सुंदर बात कही हमें क्या काम दुनिया से मेरा स्री कृष्ण प्यारा है बुरा माने चाहे भला कोई मुझे उसका साहरा क्या लेना है दुनिया सिश्वों जो आज तुमारा सम्मान कर रहे हैं काल तुमारी पीただ कि निंद और कर सकते हैं जो निंद करते हैं उनको कोई मतलब होगा तो तुमारे पास पेरों में गर जायेंगे बड़े दिन हो गई तुमारा दफ सन्मा कि निंदा इस तुटी से घबराना नहीं इसकी चाहत नहीं करना कोईOR बच्चे को भी ठालो, यह तुम्हारी स्वेन की जूटी है, जिसके साथ भी कोई बच्चा है, उसका ध्यान रखो, उसको छोड़ो मत इस तरह, ठाकुर जी का रूप हैं बच्चे, लेकिन, अब तुम्हारा तो दरिश्ट्री ठाकुर जी पर हमारी दरिश्ट्री आप लोग के तरफ जा रहा है, यह तो कोई बालक शेतानी करता है, तो हमारा ध्वन बचता है, स्रीः नारत भाबा कहते हैं, एक दिन, मैं महत्मावां के दिये हुए मंतर जाप करते-करते समाधी लग गई और मुझे दर्शन हुआ, बगवान स्रीः का दर्शन हुआ, बगवान कह मेरे पुत्र बहुत सिग्र तुम मेरे लोग को प्राप्त हो गए और फिर तुम देवरिशी की पद भी पाके नारद रूप में जमन दोगे। ब्यास जी मुझे देखो मेरे उपर प्रभू की कितनी करपाई यह सच्चन का फल है। ब्यास जी को सांत्वना दे करके नारद बाबा चले गए ब्यास जी अपने घर लोट के आए। सुगदेव जी कहते हैं सुगदेव जी कहते हैं इस सोनकादी रिशियों सुगदेव जी के जाने के बाद ब्यास जी को संतुस हुआ गया नारद की बाद सुनके घर आ गए लेकिन कुछ प्रसंग में आपको हस्तनापुर की ओड ले चलता हूँ। क्योंकि सोनकादी रिशियों ने कहा कि सूत जी महराज ने जब पिता से आगवत कथा का स्त्रवन किया तब इन्हों ने इस कथा को किसके समख सुनाया जिसका कल्यान किया हुआ। इस प्रश्ण के उत्तर में सूची कह रहे हैं हिशोनकादी रिशियों। दुर्योधन घायल अवस्ता में पड़ा है जगा तोड़ दई भी दादा ने और और जगा तूटने के बाद दुर्योधन की हालत बहुत गंबीर है। दुर्योधन का मित्र गुरुपुत्र स्वस्ता मा पास में आया उसने कहा मित्र मुझे तुमारे इस खायल होने का बड़ा कस्त तुम मेरे लिए कोई काम बताओ। तब इन्हों ने कहा कि मेरी इच्छा है कि मैं पांचों पांडवों को मरा हुआ देबूए। मेरी इच्छा बस यही लेके मैं मर जाओंगा। तो बोले यह इच्छा मैं तुमारी पूरी करूँगा। यह यहां से गया है आधी रात के समय और जी जगे पांडव सोते थे उस जगे भगवार ने द्रोगदी के पांचों पुत्रों को सुला दिया और पांडवों को लेकर के भगवार वहां से अलग चले गए अस्वस्ता मा आया अंधेरे का लाब उठा करके इसने जो पांचो पुत्रोंपी के सुला देखने में पांडवों जैसे लगते उन पांचों का सोते हुऊं का बद कर दिया उनको मारने के बाद पांचों के सिर काट करके जब यह ले गया और दुरियोधन के सामने इसने सिरों को भेट किया तब दुरियोधन देख करके गवार दुरियोधन ये तो पांड़ों के पांचों के फुत्र है, तुन्हें आज हमारे कुल को समाप्त कर दी है। दुरियोधन बहुत रोया। अस्वस्ता माने सूचा, अब मैं क्या करूँ। अस्वस्ता माने पांच मान, उन पांड़ों को मारने के लिए छोड़े। ठाकुर जी सामने आ गए, या कुरा के साहियां मार सके लागे। भगवान ने इनकी रक्षा करी। अस्वस्ता माने यहां से दूर चला गया। सोचने लगा हमने क्या करूँ। स्री सूची महराज कहते हैं, यह सोनकादी रिशियो। उत्तरा जो अभिमन्यू की पत्नी है। उत्तरा के गर्व में एक बालक, उस बालक को एक समूल गर्व नास कर दूँगा। एक इसने ब्रह्मस्त्र को छोड़ा। भगवान विदा हो रहे हैं अस्तनापुर के किले के द्वार पे सब लोग खड़े। कुंती महिया आई, ठाकुर जी को सब विदा कर रहे हैं यह आद्वार का जा रहे हैं। महाबारत के युद्ध समार्थ होने के बाद। और जिस समय भगवान जा रहे हैं तो भगवान को जाते हुए देखके, कुंती बहुत रहे हैं। कुंती ने कहा, अपने पुत्रों से, अरे पुत्रों यह जिनको तुम अपने मामा के पुत्र मानते हो, यह तुमारे मामा के पुत्र नहीं, यह साक्षाच्छी हरी का सुछूू। कौरवोन नहीं माना। दृत राष्टने भी नहीं माना भगवान है परमात्मान। पन्डवोन नहीं माना, क्योंकि कुंती मानती है भगवान है। कुंती को जब रोते हुए देखा, तो भगवान नहीं कहा बुवा आओ आगे आओ क्या बात है आप इतनी अधीर क्यों इतने दिन तक तो मैं यहा रहा अब जाना तो पड़ेगा द्वार का तब कुंती ने कहा शाम जुन्दर मैं तुम से कुछ मागना चाहूँ बगवान ने कहा बुआ ऐसी कौनसी वस्तु है जो मैं आपको नहीं दे सकते आप मागो कुंती ने कहा शाम सुद्र सारे संसार के दुख तुम मेरी जोली में डाल दो बगवान ने कहा बुआ सारा संसार सुखी कामना करता है तुम दुख क्यों माग रहे कुंती बुआ कहती है कनिया सुक्के माथे सिल पड़ी जो हरी को नाम भुलाए और बलिहारी वा दुख की जो फल फल ना हूँ तुम सुख में याद नहीं आते तुम तो दुख में याद आते हो मेरे पुत्रों को कॉर्वो ने कहा कहा मारने की चेस्टा नहीं की एम समर्प्यामी मैं तुमारी सरण हूँ प्रो कोई बाण जलता हुआ बाण और मेरे अंदर गया है पेट में बहुत पीड़ा हूँ भागुमान छोटा सा सुरूप बना करके स्वास नली से उत्रा के गर्व में चले गए और जो बालक गर्व में था ये कर्व में कौन था महा भागे साली परम भागवत स्री कृष्ण कृपा पात्र पांडवों के पौत्र पोते स्री परिशती महराज थे जो अस्वस्थामा के बाड़ से ये गर्व जल चुका था पर भगवान अंदर गए अपनी कृपा से भगवान ने उस गर्व को जीवित किया और नौ महीने तक मेरे प्रभू अंगुष्थ प्रमान अंगुटे जैसा सुरूप से नौ महीने तक को गर्व में एक सुरूप से चक्र लेकर के मेरे प्रभू ने उस गर्वस्त बालक की रच्छा रच्छे भगवान ने कहा जा तो रहे हैं पर हमको किसी की याद आ रही है और याद किसी आ रही है भगवान को जो याद करता है भगवान भी तो उसी की याद करते है छे महिने होने जा रहे हैं बाबा भी समय चौराशी बाड़ों की सहिया पर जो अरजुन ने मारे हैं उनके उपर डंगे हुए है और एक ही आवाज निकलती है हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण पाइड़ों को ले करके जिस समय आए है भगवान शाम सुन्दर नेत्र बंद करके भी समझी बस एक ही दोनी मुझ से निकल रही है एक ही रट लगी है भगवान ने कहा देखो युदि सेर इतने कस्ट में भी जो मुझ को याद करता है तो मुझ को शान्ती कहा है किसी को एक जरा सा काटा लग जाए उस काटे की फीड़ा इतनी होती है लेकिन चोरा सी बाणों का कश्ट कितना है सब रुदिर निकल गया काया का शाम सुंदर आये भगवान शाम सुंदर ने आकर गे कहा तुम मुझे याद कर रहे थे देखो मैं आ गया भी समझी ने नेत्र खोले प्रभू को प्रुनाम किया अप्रनाम करने के बाद भगवान ने कहा प्रभू आपको बहुत कस्ट है भी समझी कहते है नात्र जब आप सामने आगे फिर कोई कस्ट बाकी नहीं रहे भगवान ने कह दिया सुदामा के प्रुसंग में स्रबडतर होगे जब सुदामा के पैरों के काटे जो नहीं निकलने वाले थे दातों से तबा तबा के खीचे तो मेरे कनिया से सुदामा ने कहा प्यारे अबोको तो आदत पढ़ गई है काटे खाने की सेने की तुम यह क्या कर रहे हो ? मु시는 निकाल रहे हो भगवान ने कहा सुदामा भीया काटे तब तक रहते हैं जब तक जीब मेरी सरण में नहीं नहीं आता और जब जीब मेरी स्रनाकती हो जाता फिर कोई काटा रहने नहीं देता भीसम जी के साथ ये इस्तितिपन रहे है भगवान कह रहे है आप मिश्चित्र भीसम जी ने कहा अब मेरी एक इच्छा है बताओ इच्छा ये है कि आप आएंगे तब बड़े बड़े योगी तुमारे आने की रहा देखते है कि तब प्राण त्याग है पर मेरी इच्छा है आप तब तक मेरा इंतिजारिया करो मेरी पृतिच्छा करो जब तक मैं प्राण नहीं त्यागू तब तक आप मेरे सन्मुक खड़े रहे है बहुत सुन्दर भगवान की इस्तुकी करी है और जब छोड़ चलू इस दुनिया को ओ तोपर नाम तुमारा हो तोड़ चलू इस दुनिया को तोपर नाम तुमारा है तोपर नाम तुमारा हो तो चाहे स्वरग मिले चाहे नरग मिले इरदय में बास तुमारा हो तन शाम नाम की जाए जब कहरी नीन में सोया रहूं ये कानों में मेरे गुन्वित हो कानों मेरे वुजत हो काना बस नाम तुमारा हो काना बस नाम तुमारा हो जब जोड जब कोई जे तुनिया को मेरे नाम तुमारा हो काना बस नाम तुमारा हो कर दो कर दो रस्ते में तुमारा मंदिर हो रस्ते में तुमारा मंदिर हो रस्तान करो जब मंदिल को रस्तान करो अरे जो खट पे तेरी मन मोहन जो खट पे तेरी अरे अंतिम पर नाम हमारा हो अंतिम पर नाम तुमारा और भी समझी ने एक प्रैथना करी बहुत सुन्दर क्या उस वात का नहीं आ जाना जब चिता पे जाकर सैन करूं मेरे मुख में तुलसी दल देना इतना बस काम तुमारा हो जब सोड चलो इस दुनिया को निर्दा पे नाम तुमारा हो पोटो पे नाम तुमारा हो कंड़ जी को कंड़ जी को पेना तुम क्या जी की नाम झाच कंड़ आफ क्या की जी की वान सांब क्यान गर सेवा की मैंने तेरी तो उसका ये उपहार मिले इस दास तेरे का सामरी ये इस हर्ष तेरे का सामरी ये नहीं आना काम दुवारा हो जब छोड़ चलू इद तुम्हारा हो तुम्हारा हो जाए फर्ग मिले जाए नरक मिले फिर दै में वास तुम्हारा हो फर दै में वास तुम्हारा हो जाए फर्ग मिले नरक मिले फर्दै में वास तुम्हारा हो आजा बे छोड़े चैलू में से दुनिया तो खोटों पे नावे कुपारा खोटों पे नावे कुपारा ना प्रोड़े के तुनिया तो खोटों पे नावे कुपारा खोटों पे नावे कुपारा बोलो नंद के लालाशी, बुर्वा के मिहारी नाली ती धीश्मजी महराज की इच्छा, प्रभू, जब तक मैं प्राण ना त्यागूं आप मेरे सनमुख खड़े रहे और आपको बताऊं, राज घराने में जनम हुआ, राजाओं के मद्ध में रहे, पर भी समझी भगती करते रहे आज कई लोग ये कहते हम तो इतनी उची नौकरी पे हैं, इतना रुप्या लेके रिटायर होके आएं, अरे भईया रिटायर तो हम भी कर दिये रेल्वे न, कहा, पुछ माओं, पुर्चों की दान आया है, मैं हमके नाम आपके सामने बता दूँआ हैं, हमको रुपिया आपने बहुत दे दिया है, अब क्या करना है, ये कथा आप सब के से हो रही है, प्यारे एक निवेदन सब से करूँगा, विशेश कर उन लोगों से, जो कई बाद टांग पकड़के खींचने की कोशिस करते हैं, ध्यान रखना, हम यहां बेठे हैं, इस व्यास पीट से, आपको एक बात समझा देना चाहते हैं, कि हमने न आज तक कोई रुपिया लिया, और आगे भी, जो भी हम कथा करने कहीं जाएंगे, अपने मुख से हम कुछ नहीं किसी से मांगेंगे, हमको कुछ नहीं चाहिए है, अरे खर्चा आप कर रहे हैं और रस हम पी रहे हैं, बताओ, इसलिए आप अपना थोड़ा थोड़ा सहयोग, भगवान राम ने जब समंद्र के उपर पुल बनाया लंका में जाने को, सरीर में आप आए हुए हैं, धन-धन से परिपूर्ण हैं, परिवार वाले हैं, आपके मन में स्रदाबाव भगवान के पृति है, च्छत्रिय जाती में आपका जन्म हुआ है चाह च्छत्री कोई ब्राह्मन हो चाहे कोई बैस्य हो या अगन किसी जाती का हो कोई भी जीव यहां आया है सदेर ध्यान रखना भगवान सबका रुपिया नहीं लगवाते हैं अपने नाम की कथा में वो तो कोई बहुत ब्रिला होता है भगवान जिसको आदेश कर देते आजा उसके मन में एक भाव जागता भगवान राम ने जब बानरों ने पुल बनाया एक छोटी सी गिलेहरी जिसको तुमारी भासा में कटो कह देते वो जल में जाती है अपना सरीर भिगोती है रेती में लेटती है आकर के उस पत्थरों के उपर अपने सरीर को जाडती है फिर जाती है फिर समुद्र में नहती है गीली होकर के आती है रेत में लेटके फिर आके उस मिट्टी को जाडती है रामजने का लखन देखो ये छोटा सा जीव है, ये क्या कर रहा है, भगवाल ने उस गिलहरी को उठा के, अपने हाथ पे ले करके, और कुछ लोग हमें बताया करते थे, राम जी ने जब उसके उपर प्रेम की अंगुलियां फेरी, तो उसके उपर वो निशान बन गए, राम जी ने कहा, तुम इतना छोटा सा जीव हो, इतने बड़े-बड़े असंके बलवाले बानर ये पत्थर ले लेकर आ रहे हैं, किसी का पैर तुमारे उपर पड़ गया, ये तुम क्या कर रही हो, तुम एक तरफ क्यों नहीं बैठ जाती हैं, मालूम है गिलहरी ने क्या कहा, रागव, तुमारे चरण अत्यंत कोबन है, और ये पत्थर उचे नीचे है, आप जब लगा में प्रस्थान करोगे, और इस पुल के उपर होके जाओगे, तो आपके चरणों में पत्थर चुबहेंगे, इसलिए मैं इस मिटी को लाला करके इसको एक सार करने का, लेवल करने का काप करने है, एक छोटा सा जीव राम जी की सेवा कर रहा है, हमें आपको मनुस्य का सरीर मिला, मनुस्य सरीर पाकर के भी हमारे अंदर एक भाव हो, जाना तो सब को है एक हमारे चले गए, तो हम नहीं रहेंगे, ये निश्चित है, इसलिए सदेव ध्यान रखो, हर्चन आपका भाव ठाकुर जी की सेवा में, संतों की सेवा में हो, ब्रह्मनों की सेवा में हो, भी समझी महराज, भगवान का दर्शन करते करते प्रभु के स्रीधाम को, जिस दिन आपका ये परवाता है चोदे तारिक को, मकर संक्रांती इस दिन भी समझी, इसलिए हमारे हां की परमपराय बड़े बूड़ों को मनाती है बहुँए, भी समझी महराज, भगवान के स्रीधाम को प्रस्थान कर गए, सूद जी कहते हैं, भगवान शाम सुंदर के देखते देखते, ये स्री हरी के धाम को चले गए भी समझी, इधर भगवान द्वारकापुरी को चले गए, प्रस्थान कर गए, सब आनंदित हैं, एक दिन युदिस्टर जी महराज ने अर्जुन को द्वार का भेजा बहुत समय हो गए आप रभू की कोई ख़बर नहीं मिली जब अर्जुन को कई महीने हो गए अर्जुन नहीं आये हैं तब युदिस्टर एक दिन बड़े चिंतित हैं और चिंता करते करते भीम दादा से चर्चा कर रहें भीम भीया अर्जुन को गए हुए कई महा निकल गए अभी तक कोई कुछलता का समाचार नहीं मिला ये चर्चा चली रही थी उसी समय बहुत पीड़ा से पीड़ित मानो कितने दिनों का ये बिमार है अर्जुन गिरते पड़ते लोटते हुए और जो ही युदिष्टर के सामने पहुँचे अर्जुन की दसा देख करके युदिष्टर जी महराज ने दोड़ करके अर्जुन को अपने हिर्दे से चिप्टा लिया अर्जुन बहुत रोए युश्टर ने कहा क्या बात है अरजुन बताओ पार्थ द्वारका से आए हो प्रभू से मिल करके आए हो आप उनकी कुसलता का समाचार बताओ अरजुन ने कहा बहिया हम लुट गए हम तो सुनते थे वो चलिया है चल करते पर वो हमको भी जल गए हमको छोड़ करके चले गए द्वारका में जो 56 करोड यदुबंसियों का उस मूसल के चूड से जो उत्पन वो घास जहरीली घास हुई उससे सारा यदुबंस समाच तो हो गया प्रभू भी अपने स्री धाम को चले गए बहिया एक दिन आपको पता है भागेर्ती के तटपे एक ब्रहमनी बैठी थी तीन तलवार लेकर के हम तुम सब गए हमने भगवान ने उनसे कहा ये तीन तलवार क्यों लेकर बैठी हो तब उस ब्रहमनी ने कहा इन तीन तलवार से मैं तीन जनों का बद करूँगी एक यशोदा को मारूँगी एक द्रोपदी को मारूँगी एक अर्जुन को मारूँगी ठकवान ने कहा इनको क्यों मारना चाहती हो वो ब्रामने कहती है यशोदा ने मेरे शाम सुन्दर को जिसकी कोमल कोमल बैया है उखल से बादा अरजुन ने मेरे शाम सुन्दर से रठकवाया और द्रोपदी ने मेरे शाम सुन्दर को जर जहा जब बुला लिया भगवान ने कहा हे ब्रामणी आप इनका बद मत करो इनको कोई स्राप दे दो अरजुन कहते हैं भया तब उस ब्रामणी ने स्राप दिया कि यशोदा का श्रीक्रष्ण से सौ वर्ष तक का बिचो होगा सो वर्ष का बिछो ये शुदा का होगा अरजुन को स्राप दिया तुमने मेरे प्रमू से रथ ठकवाया जाओ मैं तुम्हें स्राप देती हूँ एक समय आएगा भीलों के द्वारा तुम्हारी हार होके भीलों के सामने तुम पस्त हो जाओ द्रोपदी को स्राप दिया तेरे पतियों से पहले तेरी बृतु होगी और वो सब तेरी अंदेखी करके आगे गड़ जाएंगे आज वो स्राप सत्य सिद्ध हो गया प्रभू के जाने के बाद जो मेरे लिए आते इस देकर के गए मैं सब गोपियों को लेके आ रहा था और आते हुए मैं रास्ते में भीलों ने गहर लिया और मेरे गांडी बान सब धरे के धरे रहे गे युदिश्टर ने जब सुना मालो सिर को पकड़ के बेठ गे जो सबसे बड़े हितेशी हमारे थे हमारे प्राण जीवन हमारे प्यारे शाम सुन्दर आज वो हम को छोड़के जोड़के बंदो जब ये समाचा राज महल में सुना गया तो जो गुआ कुटी है वो स्री कृष्ण के बिरह में उसने अपने प्राण दे दिये प्राण छोड़ दिये अगले दिन ये अपने साथ भगवान स्री कृष्ण के परपौत्र वज्र नाब को ले करके अरजुन आए हैं सब गोपियों को भीलों ने लूट लिया युदिस्टर जी ने कहा द्रत्राष्ट को बहुत कहा है कि जिनको तुमने और तुमारे पुत्रों ने सदा मारने की चेस्टा की आज तुम कूकर जैसी स्थिती में उनी के रोटियों के टुक्रों पर पल रहे हो आदी रात के समय में दिबिग्यान दे करके विदुर जी इंसम को ले करके दोनों दरत्राष्ट और गंदारी दोनों को ले के चले गई बाद में पांड़ब लोग भी पयान कर गए हिमाले में हिमाले में जाने के बाद बंदुवों सूजी महराज आगे कथा को बढ़ाते हैं कहते हैं हे सोनकादी रिश्यो पांड़ब के जाने के बाद राजा परिक्षत जिन्होंने दिग्विजे किया एक दिन मन में आया हमारे दादा पर दादाओं ने ऐसा जो राजाओं को जीता उनके उतारे हुए मुकुट कवच कुंडा लित्यादी जो नीचे रखे हुए ते खाने में उनको एक दिन लिरिक्षन करने पूँचे करा लो कहते हैं कहते हैं कर देंद चले आओ कर देंद चले आओ कर देंद चले आओ कर देंद चले आओ वो मेंस चले आ, वो पाल चले आ, वो पाल चले आ, वे मन मोहन मादल, दन शाम चले आ, वो न आ, वे मन मदल, वे मोपार चले आ, वो न वे मनम है, वे मनम को भी हम मोहन चले आ, वो वी मन मादल चले आ, वोबाकि वी हरी लाल लेगी, राजा परिशत एक दिन ब्रह्मन कर रहे थे तो अपने राज में उन्होंने एक स्थान पे एक बैल और एक गव को देखा बैल के तीन चरण नहीं है एक पेर पे खड़ा है और दोनों का कोई सम्माद चल रहा है सामने काले वस्त्रों में मुकुट बादे कुरूर सुभाब आला कुरूर सकल का ये व्यक्ति हाथ में तलवार एक हाथ में हंटर लेकर के बार बार गव और वैल के उपर प्रहार करते है परिक्षण जी महराज ने देखा रहे ये गव नहीं मन भगता है ये कौन है जो गव के उपर ऐसा खुदारगात करता है महराज परिश्यत ने तलवार निकाली और उसने कहा अरे ओ दुष्ट तू कौन है जो मेरे समराज में गव को गश्ट पहुचा रहा है उस गाले वेक्ती ने मुकुट उतारा परिक्षण जी के चरणों में रख दिया सर रख दिया महराज मैं गल्यूग हूँ आप दोनों कौन है गव माता कहती है मैं पृत्वी हूँ बेल ने कहा मेरा नाम धर्म है मैं धर्म हूँ अब तीन चरण तुम्हारे कहा गए ये तीन चरण सत्य छमा तप और शौच चार चरण धर्म के होते हैं शौच माने पवित्रता ये तीन चरण चले गए अब शौच का चरण रह गया और ये कहता है कि तुम मेरे सामराज को छोड़ करके भाग जाओ अब मेरा वास यहां होगा माराज परिक्षत ने तलवार ले करके और कल्यूग से कहा अरे दुष्ट मेरे होते हुए तु मेरे राज में रह करके और इनको सताता है तेरा यागमन कभी नहीं होने दूगा कल्यूग ने कहा महराज आप पांड़ों के बंसज हैं आपके यहां तो सरनाजतों की रक्षा होती है फिर आप मुझको मना क्यों करते हैं इसलिए आप मुझे रहने का स्थान दीजिए और हां परिक्षण जी ने कहा मैं तुझ को रखूंगा नहीं तो कल्यूग ने कहा सब के अंदर सब बुराई हों पर कोई अच्छाई जरूर होती है मेरे अंदर भी बहुत बढ़ी अच्छाई है क्या कि और युगों में जो काम तपस्या योग और समादी से नहीं होता था बहुत वर्ष लग जाते थे वो काम मेरे याँ एक रात का गोविंद नाम कीर्थन करने से मिल जाता है मजाक नहीं है गोविंद का कीर्थन और युगों में जो फल तपस्या योग समादी से नहीं मिलता था वो एक रात्री का गोविंद का खीर्टन करने से प्राफ्ट हो जाए अब परिक्षत जी सोचने पे मजबूर हो गए उन्होंने का ठीक है मैं तुमको स्थान देता हूँ चार अस्थान बताता हूँ रहने को ध्यान से सुनना बोले पहला अस्थान वो दिया जहां एंकार हो बोले एंकार का हम लेगा बोले जहां मंदिरा पान हो और तुम्हारी बहाद हम सम्झाओ जहां सराप की जाती है हम जो बार बार कहते हैं यह लोग मुस्कुरा जाते हैं हसते हैं इनकी मंद की बात कहते हैं और देखना शाम को कहेंगे गुरु जी तो ऐसी कहते रहते हैं मौसम जरा सुवागा जाते हैं ऐसा ही है न अरे हां तो कहो है न ऐसा ही है तुम दीरे दीरे हलाओ भी मुंडी को तुम चाहो तो इनको सदमार्ग दिखा सकती हो माताओं में तो बड़ी शक्ती होती है दूसरा अस्थान देता हूँ जहां कपट हो महराज ये कहां मिलेगा बुले जहां दूत कीड़ा हो दूत कीड़ा मने जुआ खेलते हो तीसरा अस्थान सुनो जहां हिंसा होती हो उसमें देता हूँ हिंसा मतलब जो दूसरे पशूओं का मास काट करके खाते है एक संत ने लिखा है मास मीन जे करई यहारा चौसट जन्म गिदव तारा भगवान कहते हैं इसको मनुस बनाया अब तक इसने बहुत मास खाया अगले जन्म में मास खाने वाला ही पक्षी बनाता हूँ गिदव बना दिया चौसर जन्म तक लगाता है गिदव बन करके जाए चोथा अस्तान और बताता हूँ सुनो मोह माने जहां परिस्त्री गमन होता हो वैश्यावर्थी होती हो चार अस्तान बहुत बढ़ी आवाले देदी अब कलियों को सोचने लगा कि यह चार अस्तान तो यह मिलेंगे नहीं यह चार अस्तान यहां नहीं होंगे आप तो चक्रवर्थी समराठ है जहां जाओंगा यह जगे तो होगी नहीं वहीं पर आप मुझको धनुसमान लेकर के दिखाई दोंगे माराज कोई और अस्तान मुझको दे दीजिए एक अस्तान और देता हूँ तुम उस धन में वास करो जो धन परमार्थ में कान में यहाता ऐसा धन कौन सा है बोले सुर्ण में वास करो कल्यूग तो चला गया सुर्ण में वास कर गया चार अस्तान नहीं थे पर यह सुर्ण में वास कर गया और इसने में थोड़ा सा वो करवाओ उपर गिरवा दो कहीं पी तो गिरवाओ हमने पहले कहा था कि आप जो है कि आप जो है को विन्दे रादे राधे को पाल राधे को विन्दे राधे को लोगो पाल राधे बजो रादे रादे कोबिते रादे बजो रादे कोबिते रादे कोबिते रादे बजो रादे कोबिते रादे कोबिते रादे रादे कोबिते रादे कोबिते रादे के कि अधर के तरह कि दर्सक करते हैं कि इस पर ये इस पर कि पेट है इस पर इस पर फेटव पार करना इस पर आज शिकार खेलने हैं परने जी थोड़ा सब उधर बता लो उधर उधर को बता लो थोड़ा उधर हो जाओ के लिमत थोड़े मुगुट को लगा करके मन में आया आज में शिकार करें आज तक किसी निरपराद का बद नहीं किया है महराज परिक्षत नहीं लेकन कल्यूग वेटा सर पे और मन में आया चलो आज शिकार करने चलते हैं बहुत निरपदार पश्वों का बद करते करते गोर जंगल में पहुँचे महराज परिक्षत और इस जंगल में महराज शमीक मुनी का आस्रम भोग प्यास से व्याकुल राजा पहुँचे हैं इन्होंने जाकर के शमीक मुनी को देखा जो भजन में बैठे थे पर राजा परिक्षत के सर पे कल्यूग बास करता है उस कल्यूग के कारण परिक्षत जी कुछ नहीं देख पाए और इन्होंने देखा कि ये महत्मा कोई पाखंडी है हमको देख करके नेत्र बंद करके बैठ गया अरे हम इसको अभी दंडित करेंगे और अश्रम से बाहर गए कोई मरा हुआ सर्प देखा लाकर के शमीक मुनी के गले में डाल दिया और राजा परिक्षत महां से चले आए शमीक रिशी का एक बेटा है स्रंगी रिशी जो बालक है बालकों में खेल रहा था गंग इश्नान करते समय किसी बालक ने आकर के कहा स्रंगी तुम्हारे पिता के गले में किसी राजा ने मरा हुआ सर्प डाल दिया उसी समय जल में खड़े खड़े दोनों हातों में जल लिया और जल ले करके कहा कि जिस राजा ने मेरे पिता के गले में मरा हुआ सर्प डाला है जिस राजा ने पता नहीं है कौन उसको आज से साथ दिन बाद तक्षक नाक के डसने से मृतू हो जाएग ये सरंगिर शी आस्रम पे आये आकर के पिता के गले से मरा हुआ सर्प भैका और पिता के गले से लगे महुत रोए पिता जी एक राजा ने आपके गले में मरा हुआ सर्प डाला पर मैंने उस राजा को दंडित कर दिया आज से साथ दिन बाद उसको तक्षक डसेगा और उसकी मृतू हो जाएगी शमीक रिशी ने लेत्र बंद करके ध्यान दरके देखा ध्यान में आए महराज परिक्षत आस्रम पे आए मात्मा ने कहा बेटा तुमने स्राप गलत आदमी को दे दिया वो तो पांडवों के बंसज हैं स्री कृष्ण के कृपापात्र हैं फिर तुमारे गले में मरा हुआ सर्प क्यों डाला अरे बेटा वो आए होंगे यहां उन्हें कोई भूल माला नहीं मिली होगी मिरे इस पागत में मरा हुआ सर्प डाल दिया संत कभी किसी की भुराई को आख दा नहीं है उसी समय शमीक रिशी ने अपने गौर मुखनाम के सिशे को हस्तनापुर बटाया इसने आकर के दरबार मैं मुझे पेश करो महराज परिक्षट से मिलना है क्यों मिलना है बताओ मैं उन्हें को बताओगा परिक्षट जी कि आगया ले करके गौर मुख को ले जाकर के सामने खड़ा किया आओ संत बिराजो महराज बिराजने का समय नहीं मैं महराज समीक रिशी का शिश्य हूं किसी बात से दुखी होकर के शमीक रिशी, हमारे गुरुजी के पुत्र स्रंगी रिशी ने आपको साथ दिन बाद तक्षक के डसरे से मृतू होने का स्राप दे दूँ जिस समय ये सुना है, क्योंकि राजा परिक्षत को पहले पता लग गया, जो ही सर से मुखो डुतारा, तब सारी बातें याद आगई, मैं किसी संत का अपमान करके आ जा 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 मैंने संतों का अपमान किया है, मेरा जनम उस कुल में हुआ, जो मेरे दादे पर दादाओं ने संतों की बड़ी रक्षा की है, संतों का सम्मान किया है, गव ब्रहमन की रक्षा की है, गव ब्रहमन का सम्मान किया है, एक मैं ऐसा अपरादी के संतों का अपमान करने चला, मर करता हुआ सर्प मैंने मेरी शिशमी के गले में डाला मुझे तो तत्काल मुर्तों को प्राप्त हो जाना चाहिए था गौर्मुख ने कहा महराज गुरुजी ने कहा है आप अपनी मुक्ति का उपाय कर लो क्योंकि सर्प के काठने से अधोगती होती है अगले जनम में तुमको सर्प बना पड़ेगा राजा परिक्षत उसी समय मुकुट उतार के रखा तलवार जो कमर में बदी तलवार उतार के रखी जो राजसी बेश मुसा है उसको सब को त्याग दिया आज एक महत्मा का वेश बना दिया और सारे हस्त्रापुर में शोर बच गया महराज परिक्षत को मृतू साथ दिन बाद तक्षक के डशने से मृतू को प्राप्त होने का स्त्राप बिल गया सारे प्रजाजन इकटा हो गए परिक्षत जी महराज की राणी खड़ी हैं सामने प्रिक्षत के पुत्र हैं जनमेजे उनको कहा बेटा अब समय नहीं है मैं तुमको राज खिलक करूँ अब अपना समाल लेना अब मैं चल कूँ और जिस समय अपने उस राज महल के सभा के द्वार पे मस्तक देखा है बंद वो प्रिक्षत जब चले तो एक बात कहते हैं सब को समझाते हुए उनको पता है कि मेरे जीवन की जो बुत्ती सुल्जेगी वो भगवान की कथा सुनने से ही सुल्जेगी पर कोई संत मिले कहते हैं मैं आज परिक्षत के जाएं